अगली बार जब आप घर में नारियल तोड़ें chutney बनाने के लिए, तो उसकी बाहर की जो नट्टी है उसको संजो के रखें, क्योंकि आप उससे एक बहुत सुंदर Puzzle बना सकते हैं। इसके लिए आपको एक पूरा नारियल और थोड़ा सा गुथा हुआ आटा चाहिए होगा। सबसे पहले नारियल को आप तोड़ें, पर इस बात का ध्यान रखें कि नारियल के बहुत छोटे छोटे टुकड़े ना हों। नारियल का गूदा निकाल लें खाने के लिए, पर जो बाहर की नट्टी बची है उसको, उसके सारे टुकड़ों को आप एक थैली में rubber band लगा करके रख दें। बाद में बच्चों को आप नारियल के सारे टुकड़े दें और थोड़ा आटा दें और उनसे कहें कि वो सब टुकड़ों को मिला करके बड़ा नारियल बनाएं। ये एक थ्री डायमेंशनल जिगसॉ है जिसकी कोई कीमत नहीं है, पर बेशकीमती है, क्योंकि बच्चों को सोचना पड़ता है कि कौन सा टुकड़ा कहाँ फिट होगा। इसके लिए बहुत उनको ध्यान लगाना पड़ेगा। देखिए, एक ऐसी पहेली है जो जिसका आनंद गरीब से गरीब बच्चा भी उठा सकता है। एक थ्री डायमेंशनल नारियल की पहेली।